सुइंग शाओजू के सीने पे अपना सर रख के अपनी परेशानियां उसे बताने लगा था कि कोई भी मुझे सीरियसली नहीं लेता। शाओजू अपने लिप्स को प्रेस करता है और सोचने लगा कि उसने सुइंग को काफी ज्यादा अलग अलग रूपों में देखा है। उसने सुइंग को बहुत ज्यादा खुश देखा है, कॉन्फिडेंट देखा है और गुस्से में भी देखा है। और शाओजू को उसके हर एक रूप से प्यार है और वो उसे एडमायर भी करता है। दुनिया में काफी सारे लोग हैं जो सुइंग के चार्म से अट्रैक्ट होते हैं, लेकिन सुइंग का ऐसा वनरेबल रूप जिसमें वो बहुत ज़्यादा हारा हुआ महसूस करता हो, वैसा रूप सिर्फ शाओजू ने ही देखा है। सुइंग शाओजू को जो कुछ भी देता है, शाओजू वो सब में सिर्फ एक्सेप्ट कर लेता है। कुछ भी एक्स्ट्रा वर्जन मांगने की वो कभी हिम्मत नहीं करता। जैसे कि अभी सुइंग ने उसे गले लगाया हुआ है तो शाओजू को ऐसा महसूस हो रहा है कि उसके पास सब कुछ है। ये सब कुछ सोचते हुए शाओजू रोने लगा था और इन सब का मतलब तो यही है कि शाओजू को सुइंग से प्यार हो गया है, लेकिन वो सुइंग से प्यार की उम्मीद नहीं कर रहा है, मतलब प्यार की मांग नहीं कर रहा है। सुइंग जो उसे देता है उसमें ही वो खुश रहना चाहता है। फिर अगले सीन में जियांग सुइंग ने जो कुछ भी इमेजिन किया था उससे भी बहुत ज्यादा बुरा हुआ। सारे शेयर होल्डर्स को और पूरी कंपनी को ये पता चल गया कि जमीन को सील कर दिया गया है। अभी सब लोग बहुत ज्यादा पैनिक हो गए थे। सुइंग अपनी ऑफिस में था तब उससे लियो का मैसेज आया, जिससे सुइंग समझ गया कि लियो उसके घर पे आया हुआ है। उसने गुस्से से ये लिख दिया कि मैं यहाँ अपने लिटिल डार्लिंग के साथ मजे कर रहा हूँ, तुम मेरे घर से निकल जाओ। लियो ने लिखा कि वो उससे बात करना चाहता है, वो एकदम ही रेडी है। अगर सुइंग उसकी कुछ शर्तें मान लेगा तो फिर शाओलिन उससे टच नहीं कर पाएगा। लेकिन सुइंग को उसकी बात पे बिल्कुल भी यकीन नहीं है और वो यकीन करना भी नहीं चाहता। फिर अगले सीन में शाओलिन ने काफी सारे डॉक्यूमेंट्स उसे फैक्स किए थे। वो सारे डॉक्यूमेंट्स उस जमीन पे जो कर्जा है उससे रिलेटेड थे। वो सारे डॉक्यूमेंट्स देखकर सुइंग सोचता है कि अब वो मुझे प्रेशर दे रहा है। और आखिरी पेपर आया जिसमें लिखा था कि भाई चलो बात करते हैं, लेकिन सुइंग ने तुरंत ही वो पेपर क्रम्पल करके फेंक दिया कि वो बात नहीं करेगा। और एक पेपर पे लिखने लगा कि भले ही मुझ पे बहुत सारा कर्जा हो जाए लेकिन मैं तुम्हें अपनी चीजें नहीं छूने दूंगा। अगर मैंने तुम्हारी जिंदगी बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं बनाई तो फिर मैं अपना नाम बदल लूंगा। ये सब कुछ लिखकर उसने वो पेपर शाओलिन को फैक्स कर दिया। फिर उसके बाद शाओलिन ने कुछ भी नहीं भेजा। सुइंग यहाँ पे वेट कर रहा था और कुछ भी नहीं आया, इसलिए उसका गुस्सा उतरने लगा कि क्या अब फाइनली ये दुनिया शांत होने वाली है। और तभी उसका फोन बजा तो उसने गुस्से से उठा के चिल्लाया कि कौन है। वो उसके फादर थे। उसने कहा कि सुइंग थोड़ी देर के लिए घर पे आओ, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। लेकिन सुइंग ने ये कह के फोन रख दिया कि जब मेरे पास टाइम होगा तब मैं आऊंगा। फिर वो चेयर पर बैठ के ये सोचने लगा कि क्या वो उस जमीन के बारे में बात करना चाहते होंगे। डैड को जरूर ही उस बारे में नहीं पता होगा कि शाओलिन ने सीक्रेटली मेरे खिलाफ प्लान बना के मुझे फंसाया था। आफ्टर ऑल शाओलिन भी इतना बेवकूफ़ नहीं है जो अपने बारे में सबको बताता रहे कि उसने कौन कौन से कांड किए हैं। तो फिर मैं भी उस बात को जितना हो सके उतना छुपाऊंगा।